अलो एवरीवन आप सभी लोगों का स्वागत है टीचिंग परिक्षा के आज के इस वीडियो में जिसके अंदर में friends हम लोग हमारा यूपी परिक्षाओं से इसके related जो हमारी एक सीरीज है विजेता सीरीज इसको चला रहे है जिसमें friends हम लोग 30 दिन के अंदर में जितनी भी आप लोगों की UP की एक्जाम सोती है चाहे UP SSSCE, PET की एक्जाम हो, RO, ARO की एक्जाम हो आप लोगों की, अब मैं पढ़ाऊंगा उसके बाद में आप उसको देख लेना उस प्ले लिस्ट को भी आप लोग जरूर देख लेना तो friends यहां पर हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारी आज के इस lecture को और मैं आपको बदा दूँ कि यह lecture आप लोगों को सिफ यूपी की ही नहीं बलकि देश मे यहां पर में इतना सारा motivation देने के लिए और जितने भी लोग जुड़े हुए हैं वो लोग भी जल्दी जल्दी से like कर देंगे जहां जहां भी शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ में टेलीग्राम, Facebook, WhatsApp, Instagram जहां भी आप लोग शेयर कर सकते हो जल्दी जल्दी से अपन में लिखा गया था संगम साहित्य तो देखें संगम साहित्य की बात करूँ अगर मैं तो यह आप लोगों का दक्षिन भारत के अंदर में जो संग या फिर आप लोगों की बैठके आयो जीत हुई अलग-अलग विद्वानों की, राइटर्स की, पोएट्स की और अलग-अ कहा जाता है और तीन संगम का उलेख हमें मिलता है और उन संगम में, उन संग के अंदर में, बैठकों के अंदर में जो साहित्य निकला, उनको संगम साहित्य कहते हैं, संगम साहित्य जो लिखा गया था दक्षिन भारत के अंदर में, वो लिखा गया था आप लोगों का तम मदुरही के अंदर में ठीक है मदूरा लिखो या मदूरही लिखो इसको इस तरीके से भी लिखा जाता है everyone's okay ऐसा लिखा जाता है मदूरही को मदूरही बिंद बोल सकते हो मदूरा मदूरही आप लोगों जो इसरी वाली जो संघन बैठक आप लोगों की आयो जित हूई थी वो हुई थी आप लोगों की मुदूराई के अंदर में इडर में लिख लीजी आप सभी लोग मदूरई, कपाठपूरा मदूरई, इन सारे संगम पोयम्स, जो संगम साहित्ते, उन में से सबसे जो आप लोगों का, यहां पर में friends, एक important जो साहित्ते आप लोगों का, जो आप लोगों ने ध्यान रखना है, वो है आपका तोलका पियम, ठीक है, तोलका पियर ने लिखी थ यह तमील भाषा का व्याकरण है, और यह सबसे पुराना वाला जो available है आपका, जो पहले इसके अंदर में लिखे गये थे, वो भी माना जाता है कि lost हो गये, ठीक है, पहले वाले जो आप लोगों के संगम जो बैठक थी, उसके अंदर में जो बने थे, तो तोलका पियम, ज तो है वो तमील भाषा का व्याकरण भी है आप लोगों का, ठीक है, तो यह आप लोगों के question, मैं revision भी करा तो आपको question के through, तीसरी संगम बैठक कहा पर में आयोजित हुए थी, दक्षिन भारत का इतिहास अगर आप लोगों को पढ़ना है, तो आप लोग यही से start कर सकते ह कि तृतिय संगम, पहली, दूसरी, तीसरी, जो संगम में आपको बताने कहा आयोजित हुए थी, तो पहली और तीसरी जो है, यह मदुरही में आयोजित हुए थी आप लोगों की, और दूसरी वाली जो थी, वो कपाठपूरम में आयोजित हुए थी, तो यह याद रखने ह संगम संगम बैठके कम से कम आयोजित हो गई कहा कहा ओई थी जल्दी से comment करके बता दीजिए और like & share जरूर करते रहेंगे इतने भी लोग देख रहें सभी के सभी लोग like & share जरूर करते रहेंगे ताकि ऐसे ही मोटिवेशन के साथ में आप लोगों को पढ़ा सकूँ ओके नेक्स कोश्चिन की तरब में आगे पढ़ते हैं संगम तमीलों का प्राचिनतम उबलब्ध ग्रंथ कौन सा है तमील संगम जो आयोजी तुई ती कितनी संगम आयोजी तुई जल्दी से ulör में लिख देंगे कितनी संगम आयोजी तुई ही थी इन संगम हुई थी जिन में से चाहितिय के सं Deal से जो पुराना वाला बैठाचों में बनाया गया सबसे पुराना वाला अविलेभल है तोलका पियम यह तमील भाषा ग्रामिंट नाम के एक ऐं मेंटामिं उ हो जाएगा आप लोगों का ठीक है निम्न में से कौन सा प्राचीन तमिल ग्रंथ व्याकरण से संबंदीत है तमिल ग्रंथ का व्याकरण आप देख सकते हो आरे साइटिस प्रीलिम इस्ट्री दूसरी कपाटपूरम के अंदर में तीसरी फिर मदुरही के अंदर में ठीक है दूसरी वाली संगम के अंदर में तोलकापीम जो की तमिल भाषा का ग्राम अरे उसकी रशना की गई ती याद रखना है आप सभी लोगों ने चलिए नेक्स्ट कोश्चन के तरब में आगे अंदर में तो अंदर जाओगे सब कुछ open रखा हुआ है उसके अंदर में आप लोग जो है उसके कर सकते हो वहाँ पर मैं आपको डाल दी जाएंगी इसको ठीक है तो तोलकापीम जो है तोलकापीर ने लिखी थी फ्रेंड्स तमील भाषा का ग्रामर है सिलपधी कारम करके चार सो साल के बाद में ठीक है सतनार ने आकर ठीक है उसके बाद में जो है और भी बहुत सारी पुस्तक है आप लोगों की लेकिन में जो यह तीन पुस्तक है आप लोगों ने याद रखनी है ठीक है यह पहली तीन पुस्तक है आपने याद रखनी है ओके प्रारंबिक तम पिलम क्वी अ Sharpie स्मॉप सखेजृ आंप लोगों कि उन महा कवी Gobind कि एक सिलप्डी टरम और एक स्कुमितर इस में जो हिरो है ठीक मैडम के साथ में शादी हो चाद से रहता है उत्ना तर्व आध करते हैं बहुत सा कावी तारी तारी तारीफ कि तुम जो है बिना मेकप के भी संदर में भाशuciones में वहां पर वहां नहीं सब थोड़े लगते हैं अपने दुकान नहीं रहता है वाहा पर में समय बारत students नहीं मेरी वाइफ अच्छी थी गर के तो वापस आ जाता है वापस आ जाता है तब तक बिजनेस पूरा ठप पड़ चुका होता है ठीक है तो लड़की का चक्कर बाबु भी या लड़की का चक्कर सिलपदी कारम के अंदर में दिया हुआ हो आपका बाद में जो है फ्रेंट सिलपधिकारम खतम हो गई मनी मेखलाई के अंदर में एक और जो है सतनार नाम के कवी आए 400 साल बाद उन्होंने बोला यार इस कहानी को और आगे बढ़ा सकते उन्होंने क्या किया उन्होंने सोचा कि जब वो जो हीरो था वो जो माधवी क के इसमें गया था ठीक है यहां पर में माधवी के तरफ में जब वो गया था जो नित्यगी थी तब ना उनकी बेटी हो गई थी सिलपधिकारम में लिखना भूल गया वो तो माधवी और यहां पर में जो हमारा हीरो है उनकी जो बेटी है उसको यहां पर मनी मेखलाई के अ की नहीं हो यहां पर में देखिए फ्रेंट सियहां आप लोगों का संगाम साहितुमें निम्न वंशों मेंसे किस एक का उल्लेक नहीं मिलता है संगा उल्लेक लेता ठीवैक। यहां मिलता है जो छेर ऑर पांडया उल्लेक, शेर हो सय क्वоляक लिए इस Advanced तो चोल है, चेर है और पांडिया है, ठीक है, तो चोल, चेर और पांडिया, चोल इधर में थे, चेर जो है, वो केरल के साइड वाले थे, ठीक है, इधर में चेर थे, इधर में चोल थे और इधर में पांडिया थे, तो चोल, चेर और पांडिया, ठीक है, पल्लाव का उलेक उसमें नहीं मिलता है, तो answer आपका पल्ला हो जाएंगा, क्योंकि किसका उलेक नहीं मिलता, यह पूछा गया है, तो चोल, चेर और पांडया, आपको पता है, चोल, चेर और पांडया, इन तीनों को मिला कर क्या कहा जाता था, याद रखने आप लोग छोल चेर और पांडिया इन तिनों को अगर आप मिला दोगे तो उट्री जरूरे इनको मुबेंड़का गया है तीक है मुबेंड़कं तीन राजवंष होता है लाइगे शेयर करते हैं जल्दी जल्दी से आप सभी लोग इतने सारे लोग देख रहें पूरी एनर्जी से पड़ा रहा हूँ हो इस प्रत्नी की पूजा होनी चाहिए वरके तो पति वरका पते मितली मतला पतनी अगर मथो multip daughters है आप लोगों की तो ठीक है उसकी पूजा की बात की गई है वो पती रता बताया ना मैंने आपको वो अन्ट सीघ cigarette कि लोगों की को जी, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका सिलपदी कारम के अंदर में, हमारा हीरो, हमारी हीरोईन को छोड़के चला गया था, उसके बावजूद भी वो उसका अंतजार करती रही और जब वापस आया तो उसको एकसेब भी कर लिया यहाँ पर में, तो सिलपदी कारम के अंदर म अप लोगों ने हिलांगो ने इसकेंदर में ये बात बताई गई है कि हमारा hero किलफ़ दी कारम कहानी के अंदर में वो अपनी बातनी है कन्नगी उसको चोड़ कर चला जाता штjän Caesar माधवी के पास में जो कन्नगी है वह इसका इंतिजार करती हुए जो है दारवाजे के उपर में बैठी रहती है फिर वो बहुत रोती बहुत रोती बहुत रोती फिर बहुत दिनों के बाद में उसका पती वापस आता है फिर भी accept कर लेती है दिखिए तो पती वरता पतनी यहां पर में यह याद रखने है आप लोगों ने चलिए तो इलांगो ने जो है फ्रेंट्स यहां पर में लिखा था यह याद रख सेक्था आप लोग कोवलन की जो पतनी थी उसका नाम था कन्नगी अपनी पतनी कन्नगी को छोड़कर वो मादवी के तरफ में अट्रैक्ट हो जाता है यह पती पतनी और वो यह है यह याद र लिटर्चिल एक्जाम में पूछा गया कोश्यन मैं आसे कहा है कि आप लोगों का यह जितनी भी इक्जाम आप लोगों के होती है उनके अंदर में ठैक्व यहर पुछा जा सकता है यह सारी की चीज़े आप लोगों की ठैक्वार्य institute इसको थोड़ा सा आप लोग याद लगू वेद जो है उसके रूप में यहाँ पर में माना जाता है यह याद रखने आप लोगों ने थोड़ा सा ठीक है पेरिया पुरान को यह आप लोगों का आंसर हो जाएंगा आंसर इस ओप्शन नमबर यह अगे बढ़ते हैं यहाँ पर में हम लोग हम लोग आगे बढ़ेंगे यहाँ पर में नेक्सट पॉइंट है आप लोगों का कि संगमकाल में तमिल भाषा में महा भारत को किसने लिखा था संगम काल के अंदर में तमील भाशा के अंदर में महा भारत को किस ने लिखा था ये आप लोगों से पूछा जा सकता है तो तमील भाशा के अंदर में महा भारत को लिखने वाले थे पेरुन देवनार ये याद रखने है आप लोग ने पेरुन देवनार इन ये व्यक्ति थे जिन्होंने तमील भाशा में महाभारत लिखी है तमील भाशा के अंदर में महाभारत तो महाभारत को तमील भाशा में लिखने का श्रे पेरुन देवनार को दिया जाता है यह भी एक पॉइंट है आप लोगों का जो आप लोगों ने याद रखना है यह RAS RTS Prelims History Optional 2010 के कहां से पता चलती है कि भारत का रोम के साथ में भी व्यापार होता था तो अरीका मेडू नाम की जगा आज आप लोगों को मिलेंगी फ्रेंट्स आपके पॉंडिचेरी के अंदर में ठीके तो अरीका मेडू यहाँ पर में एक बंदर गहा मिला है हमें अरीका मेडू के अंदर में यहां से पता चलता है कि भाई रोम के साथ में रोमन समराज्जी के साथ में यहां से व्यापार होता था ठीके तो पॉंडिचेरी के अंदर में अ रओंडिचेरी के पास में अरीका मेडू मेड़ू नाम की जगह यहां से व्यापारी जहाज जो है वो रोम के तरफ में जाया करते होंगे ऐसा पता चलता है हम लोगों को, प्रेंड संगम सहित्य में कावेरी पटनम का संबंद किस से है, तो कावेरी पटनम नाम की जगह है, आपको बताओ, इसको पूहर के नाम से भी जाना जाता है, इस जगा को, एक जगा है काविरी पतनम, काविरी नदी के किनारे पे इसलिए काविरी पतनम बोलते है, इसको पूहर भी बोला जाता है, पूहर, काविरी पतनम बोलो, पूहर बोलो, एक ही बात है, तो काविरी पतन यहां पर में केरल के अनदर में चेरव और में पांडया, तो मदुरई जहां पर में संगम आयोछीट हो थी, वह पांडया लोगों की राजदानी थी थी. तो, चोल, उनका एक शहर था कावेरी पतनम जिसको पूहर के नाम से भी जाना आ जाता है प्लीज इसको भी याद रखना पूहर के नाम से भी जाना जाता है आप लोगों का ठीक है चलिए तो चोर लोग जो है चोर नहीं चोल लोग जो है उन लोगों का एक शहर था ठीक है आप लोगों का को एक common नाम दिया गया है चोल चेर और पांडिया को एक common नाम दिया गया common उन तीनों को common नाम दिया गया है ठीक है वर्शा सिंग जी का यूँ प्राइमरी और जूनियर दोनों पेपर पास होगा चलो बहुत अच्छी बात है Congratulations वर्शा सिंग जी तो यहां पर में मुवेंडर जो है यह याद रखने हैं आप लोगों ने फ्रेंड्स मुवेंडर ठीक है मुवेंडर कहा जाता था इनको यह याद रख लेना डायरेक्ली आप लोग मत्त विलास प्रहसन ठीक है मत्त विलास प्रहसन यह नहीं कहानी है मैं आपको बताओ इसमे यह कहानी मैंने पढ़िए मत्त विलास प्रहसन मैं आपको बता तो क्या है इसमें मत्त विलास प्रहसन के अंदर में महेंद्र वर्मन जो है इन्होंने यह लिखिये कहानी एक पल्लव राजा थे महेंद्र वर्मन इन्होंने क्या बताया एक साधू रहता है और उनकी पत्नी हो और उसको लेकर जो पूरी की पूरी वो सरकस होती है उसकी कहानी इसके अंदर में मत्त विलास प्रहसन ठीक है तो दोनों के दोनों ड्रंक रहे था एकदम मस्त पैकी तो महेंद्र वर्मन नाम के जो पल्लव राजा थे उन्होंने लिखी है यह कहानी मैं आपको बताओ महेंद लोकेशिन दो नाम का जो राजा था उसने मार दिया था मतलब उसके साथ में युद्ध में मारे गए थे महेंद्र वर्मन तो यह थोड़ा सा याद रखने आप लोगों ने थोड़ा सा बतातो पल्लव वंश के बारे में एक बार जितने लोग देख रहे हैं सारे के सारे ल इनकी वंशावलमी है वंशावली के अंदर में दिया हुआ है लेकिन सीह विष्णु जो है इनके में संस्थापक माने जाते है ध्यान से दिखिए आप लोग ठीक है उसके बाद में जो इंपोर्टन्ट वाले राजा है वो है महेंद्र वर्मन एक महेंद्र वर्मन इन्हों चालुक के राजा था पुलकेशिन दो इन्होंने मार दिया था यह याद रखेंगे उसकी मौत का बदला इनकी ठीक है अपने पिता की मौत का बदला महेंद्र वर्मन की मौत का बदला लिया नरसीम वर्मन एक ने जिसको ममल्ला भी कहा जाता है ममल्ला ठीक है तो महेंद्र नरसीम वर्मन एक जो है उसने अपने पिताजी की मौत का बदला ले लिया था इसका नाम ममला भी था तो नरसीम वर्मन एक का नाम ममला था इसने महाबली पूरम नाम का जो शहर है उसकी स्थापना की थी पहले उसको ममला पूरम बोलते थे फिर महेंद्र वर्मन दो आया पर और उनको किस नाम से जाना जाता था अवनी सिम्हा के नाम से भी जाना जाता था उनको अवनी सिम्हा ये एक important वाला point है आप लोगों का अवनी सिम्हा के नाम से भी इनको जाना जाता था ठीके चलिए बाव फ्रेंड्स अब कुछ इनको जो है चेतकरी भी बोला जाता था ठीक है चेतकरी क्योंकि इन्होंने क्या किया था इस तरीके से जो पत्थर थे उनको तराशकर मंदिर बनाने का जो प्रता थी उसको शुरुआत की थी महेंद्र वर्मन ने तो चट्टानों को तराश कर मंदिर बनाने की प्रथा दक्षिन भारत में किस ने स्टार्ट की थी महेंद्र वर्मन ने की थी पल्लव राजा था महेंद्र वर्मन पत्थरों को तराश कर मंदिर बनाने की प्रथा महेंद्र वर्मन जो है चालुक्यों के साथ में युद्ध मे मारा गया था पुलकेशिन दो ने इनको मार दिया था ये भी याद रखना है आप लोगों ने ठीक है चलिए ये एक चीज है इसके अलावा इनको विचित्र चित्त भी बोला जाता है क्योंकि इनके मन में आजीब अजीब से खयाल चलते थे जैसे मत्त विलास प्रहसन में उन विचित्र है ठीक है अलग-अलग थौट जो आते थे यूनिक थौट जो उसकी दिमाग में आते थे इसी वज़े से उसको विचित्र चित्त भी कहा जाता था ये भी याद रख सकते हो आप लोग फिर उसके बाद में महेंदर वर्मन जो एक है उसको मार दिया गया तो क्या हुआँ वतापी को जीतने वाला वतापी कोंडा ठीक है वतापी कोंडा वतापी कोंडा जो है उसने उपाधी ली थी वतापी कोंडा की इसने नरसीम वर्मन एक ने तो डायरेक्ट कोशन आएगा कि वतापी कोंडा की उपाधी किसने ली थी वतापी वतापी नाम की जो जगा है उसको तो उसने जीत लिया था तो वतापी किस की राजधानी थी पुलकेशिन दो की राजधानी थी जिसको आज बादामी के नाम से भी जाना जाता है चालिए UP special जो है friends मैं आप लोगों को बता है कि आपका जैसी 5000 स्थराइबर हो जाएंगे मेरे खाल सिर्फ 600 सब्सक्राइबर ही बचे है हमारे 600 सब्सक्राइबर अगर आफ शीख सकते हो ले सकते हो यहां से तो ले लिजिए यह मुका आप लोगों के लिए है City आप पूरी की पूरी पूरी साओ्थ इंडिया की ऊंडिया की हिस्त्री भी सीख रहे उनको तराश कर मंदिर बनाने का काम किया था जिसके वज़े से उसको चेतकरी की उपाधी भी मिली थी यह बताईया अभी आप लोगों को बताया मैंने चेतकरी की उपाधी भी मिली थी उसको तो चेतकरी की उपाधी धारन किया था उसने क्योंकि उसने मंदिरों का निर्मान करवाया था गुफाओं को तराश के तो महेंद्र वर्मन एक अभी आपको बताया ना महेंद्र वर्मन एक उसको चेतकरी कहा जाता था क्यूंकि उसने जो गुफाय थी उनको तराशनी का काम शुरू करवाया था तो आंसर आप लोगो को option number A हो जाएगा simple सी बात है यह इस तर वतापी कोंडा की उपाधी जो है किस ने धारन की थी वतापी कोंडा का मतलब होता है वतापी को जीतने वाला जिसने वतापी को जीत लिया हो वतापी बादामी जो कि चालुक के लोगों की राजधानी हुआ करती थी तो वतापी कोंडा की उपाधी किस ने धारन की थी तो की जो नर्सिम वर्मन एक है जिसको ममल्ला भी कहा जाता है टिक है ममल्ला या महा मल्ला कहा जाता है उसने वताफी और की उपद्धारण की थी इस ने चाहर को ओपर में में विद्रो हो गया था तो विद्रो को कुचल कर जो प्रिंस था मनी वर्मा उसको वापस से उसने गद्धी पे बिठाने में मदद की थी ताकि श्री लंका के साथ में अच्छे रिष्टे उसकी स्थापित हो सके ममल पूरं ठीके ममल नाम था ना उसका तो मल भर जो है उस्सने शहर की स्थापना की थी ममल भर अगर आप होते हैं माँआँ लो में राजया भर जैनाथ नाम से शहर बना दूल अ मैंflower वहाँ कि इसका पल्लव kingdom है वहाँ पर में वेंसांग ने भी यात्रा की थी जिसने बताया है कि सब लोग happy happy थे सारे के सारे लोग प्रकार के संतों को अश्रह दिया था ठीक है यू और अल्वार जो विश्णुभाक्त थे दोनों को इसने धारन की यह अपने आप में question बनता है, राज Simha की उपादी किसने धारान की थी, तो पल्लव वंश हम लोग पढ़ रहे है friends, ठीके, पल्लव वंश, ठीके, हम लोगों ने देखा Simha Vishnu, Simha, ठीके, Simha Vishnu, जो कि इनके संस्थापक माने जाते हैं, वास्त का माने जाते हैं Simha Vishnu, उन्होंने Avani Simha की उपादी, ठीके, Avani Simha, इसके बाद में आप लोगों ने देखा कि Narsimh वर्मन जो वन थे, उनको ममला के नाम से जाना जाता था, ममला के नाम से जाना जाता था उसके बाद में आप लोगों से बोला जा रहा है कि ऄंग या राज सिहे राज राज सिम्हा या फिर राज सिहं भी बोलते थे इसको राज सिहं ठीक है राज सिहं यह ऐसे भी याद रख सकते हो आप लोग इंपोर्टन्ट है एक्जाम के अंदर में पूछते हैं फ्रेंड्स प्लीज इन चीजों को याद रखें आप सभी लोग तो नरसी वर्मन दो जो है इसको राज सिहं बोला जाता था नेक्स्ट कोश्चन के तरफ में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दू कि इन्होंने कैलाशनाथ टेंपल जो है कांची के अंदर में कांची पूरम किसकी राजधानी थी पल्लव लोगों की एक नंबर और मिल जाएंगा के अंदर में या कांची के अंदर में अपनी राजधानी किसने बनाई थी कांची के अंदर में राजधानी बनाई या कांची किसकी राजधानी थी तो पल्लव लोगों की राजधानी थी यह याद रखने आप लोगोंने शिव भक्ता बहुत बढ़ा यह यह याद रखने थी नेक्स्ट कोश्चन के तरब में आगे बढ़ते हैं कि कांची का विख्यात कैलाशनात मंदिर किसने बनवाया था देख सकते हो आप लोग आईस की एक्जाम के अंदर में पुछा गया कोश्चन है आप लोगों को बहुत सारे जगह पर काम आएगा डारेक्ट कोश्चन है आप लोगों का की कांची का विख्यात कैलाशनात मंदिर किसने बनवाया था तो कांची का विख्यात कैलाशनात मंदिर जो कांची पूरं तमिल नाडू के अंदर में आप लोगों का ये आपका बनवाया था नर्सीम वर्मन दो को किस नाम से जाना जाता था आप लोग में नाम से जाने जाते थे यह, तो आंसर होगा, आपका option number A, ठीक है, नरसीम वर्मन दो, राज सिम्हा के नाम से जाने जाते थे और कांची के अंदर में कहलाशनाथ टेंपल इन्होंने बनाया है, इसके अलावा महाबली पूरम नाम का शहर, महाबली पूरम नाम का शहर, इनके पर पर दादा ने बनाया था यहाँ पर में, ठीक है, तो उनके जो पर पर दादा थे, उन्होंने महाबली पूरम नाम के शहर की स्थापना की थी, लेकिन उस शहर के अंदर में शोर टेमपल यह तटिया मंदिर चीक है मतलब तट वत समुद्र के किनारे पर बने वे इस वज़े से तटिया मंदिर बोलते उसको तो वो मंदिर भी इसने बनवाया था अपने पर-पर दादा वाले शेहर के अंदर में तो महाबली पूरम ये ममल्लपूरम नाम का जो शहर है रहे तमिन नाड़u में वहाँ परमे ये तटीय मंदीर किस ने बनवाया, तो नर्सीर मुर्मन दो नहीं बनवाया था जा जयी जो मंदीर है, इनको पगोडा भी कहा जाता है साथ पगोडा पकोडा नहीं है वह ठीक है नहीं तो पता से लिए आप लोगों के मन में पकोडा आ रहा है पकोडा नहीं है वह पगोडा है पगोडा साथ मंदिर या सेवन पगोडा ठीक है तो सेवन पगोडा उनको बोला जाता है तो सेवन पगोड आ आज यह जो मंदिर ओका समूंई यह कहापर में है यह महाबलीपूरां के अंदर में यद्क रखनें आपbayर्ये साथ मंदिरों का सम्यटल अ जो अप लोगोर के तट के उंपर में बने हुए है यह मंदिर तटवर्ती लाक ये अंदर में पकोड़ा नहीं है वो आगे बढ़ते यहां पर में आप लोगों के नेक्स कोश्चन के तरब में कांची पूरन के वैखुंट पेरुमल जो है आप लोगों का वैखुंट पेरुमल मंदिर एक और राजा थे इनके नंदी वर्मन दो उन्होंन उन्हों बाद में एक नंदी वर्मन भी आया था नंदी वर्मन दो उसने वैखुंट पेरुमलमंदिर बंदिर बनाया था कांची पूरा में वैखुंट पेरुमल जो है ठीक है तो देखो कहलाश मैं फिरसे रि종रा देता हूं मेरे साथ साथ में लिकंगो कहलाश नाथ टेंपल किसने बनाया था यह आप लोग लिख ए और वैकुन्ठ पेरुमल मंदिर नंदी वर्मन दो वर्मन दो उन्होंने बनाया था वैखुंट पेरुमल मंदिर और वही अगर आपसे कैलाश नात मंदिर आप लोगों से पूछ लिया जाए कैलाश नात मंदिर किसने बनाया था तो यह आप लोगों को याद रखना है नर्सिम वर्मन नर्सिह वर्मन दो ने ठीक है यह नंदी पत्तन था ? टोंडी, इर्टी नाम का एक French पत्तन या पोर्त, यह नग सब भूह ला बत्तन और आप लोग बने पत्तन शेहर था, तो टोंडी कौन से ड GIS तोंडी न में बतार सकतता है आप लोग का कई बनो से अप लोग ला यह से बता है आप लोग आपको तो दिखे अगर मैं बात करूँ आप लोगों से टोंडी तो यह आप आपको आज के के अंदर में मिलेंगा यह के अंदर में यहां से मसालो का व्यापार जो होता था आप लोगों का साथ में तो चेर लोगों की चेर लोगों का यह एक समर्द पतन नगर था नगर था जो कि के रल में था तो टोचर लोगों का फिकर य्ण यह याद रखने या आप लोगों को ने कि लोगने किक ए तो यह याद रखने है आपजो ने चेर लोगों का था आप लोगों का कंडी चैणिगा चालिए लाइन नेक्स्ट कोस्चन की तरह में आगे बढ़ते यह ये आँसार आप लोगों को दільки घग गया है चेर लोग जो है इनको क्या बोला जाता था ये याद रखने आप लोग ने, चेर लोग मतलब केरल की इलाके में राज करने वाले, केरल का जो इलाका है वहाँ पर में साशन करने वाले, ओके, तो ये थोड़ा सा आप लोग याद रखोंगे, important exam के अंदर में पूछा जाता है, मैंने आप लोगों को बता दिया की केरला पुत्र के नाम से इनको जाना जाता है, केरला पुत्र क्योंकि केरल की इलाके में ही इनका शाशन था, अच्छा यार यार ये भी question आपका दिख रहा है, आपका, चेरा सामराज्य के पहले राजा के रूप में किसका नाम दर्ज किया गया है, चेर सामराज्य, तो जो है इनके पहले राजा के रूप में किसका नाम आप लोगों का दर्ज है चेर लोगों का ठीक है चेर राजा के पहले राजा के नाम में रूप में किसका नाम दर्ज है ठीक है जल्दी से बता देंगे आप लोग तो मैं आप लोगों को directly बता दूँ friend, यहाँ पर में उत्यान, चेरालθन जो थे उत्यान, ये बस यह याद रख लेन आप लोगों उत्यान जो थे यहाँ पहले चेराराजा माने जाते है, चेरराज्या, गे के हिए पहले चेरराज्या, मतलब यहाँ पर में इन्हों ही इस राज्ये की स्थापना की थी, पहले छेर वंश के राजा, उथियान, तो यह आप लोगों ने याद रखना है, इसकी टेस्ट भी आप लोग दोंगे और इसको आप लोग रिवाइस करोंगे, आप लोगों को और जादा बहतर तरीके से यह सारी की सारी चीज़े याद हो तो उधियान याद रखना है आप लोगों ने, जो चेर लोगों का पहला राजा था, रिविजन इसदा की, जितना जादा रिवाइस करोंगे, उतना जादा आप लोगों के लिए अच्छा है, चेर वंश के निम्न में से किस आशक ने भारत छोड़ दिया और इसलाम को अपनाया था, तो चेरा वंश का एक राजा था जिसने इसलाम धर्म को अपना लिया था, ये भी एक इतिहासिक हम लोगों को जानकारी मिलती है, तो ये आप लोगों ने ध्यान रखना है, ये कोशन आप लोगों से पूछा गया था, ठीक है, इसी वज़े से इंपोर्टन बन जाता है आप लोगों का, ठीक है, तो कौन सा वाला था जिसने चेरा डाइनस्टी का जो है, उसने इंडिया छोड़ दिया था और इसलाम धर्म को अपना लिया था, जी, तो देखिए फ्रेंट्स, एक हजार नब्बे से लेकर, ठीक है, एक हजार, एक हजार नब्बे से लेकर, ठीक है, ग्यारा सो दो तक साशन करने वाला, राम वर्मा कुल शेखरा जो था, राम वर्मा कुल शेखरा, ऐसा माना जाता है कि इसने जो है, इसलाम धर्म कबूल कर लिया था, इसलाम अपना लिया था, और भारत को छोड़ दिया था, अरबिक, अरब ट्रेडर्स के influence में आकर, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हो friends, answer इसका option number B होना चीए, ठीक है, तो राम वर्मा कुल शेखरा, ये देख सकते हो, आप लोग यहापर में, राम वर्मा कुल शेखरा, ठीक है, ये भी याद रखेंगे आप सबी लोग, Who was the founder of Patini cult, ठीक है, Patini Pant, जो है आप लोगों का, कन्नगी, पन्त भी इसको बोलते है, कन्नगी, ठीक है, कन्नगी, पन्त, किस ने, जो है, इसकी स्थापना किस ने की थी, पतّिनी कल्त, या फिर कन्नगी, pant, Joe है, आपका, इसकी स्थापना किस ने की थी, इस इस जो ये पंथ है आप लोगों का इसके अनुसार क्या है पता है आप लोगों को कि जो कन्नगी थी ठीक है जो कन्नगी थी ठीक है उसकी पुझा की जाती है इस कल्ट के अंदर में यह याद रखने आप लोगों ने तो ये कल्ट जो था इसकी स्थापना किस ने की थी इस पुरी की पुरी जो आस्ता है न वो सिलपदी कारम नाम की जो कहानी है, सिलपदी कारम नाम की जो कहानी है, उसके ओपर में आधारित है, सिलपदी कारम की रशना इलांगो ने की थी, इलांगो, तो उस कहानी के अंदर में जो दिया गया है न, उसके ओपर में आधारित है, य कि वो पूरी की पूरी कहानी जoo आ वो असली है ठीक है जो इलांगों ने लिखी है और सेन गुत्तुवन जो थे इन्हों ने इस पन्थ की निर्मान किया था ये भी याद रखना है आप लोगों ने जिसके अंदर में बेसिकली आदर्ष पतनी या पतनी जो है आप लोगों के जो पती व्रता पतनी है उसके बारे में बात की गई है आप लोगों के सिलपदी कारम के अंदर में तो सिलपदी कारम जो की इलांगो ने लिखा है उसी के अंदर में सारी की सारी जो है यह सारी की सी terry चीज है दी गई आप लोगों को ठीकर अर इसके अंदर में basically saint-gutu one जो है उसको hero बताया गया और फिर बाद में saint-gutu one जो है इननों ने इस van yaşke ад्व की श्थापना की ठीकर तो friends आज जो है आप लोगों का और मिडिवेल हिस्ट्री जो रहेगा हमारा उसके अंदर में हम लोग थोड़ा सा जो राष्ट्रकुट वंश है आप लोगों का साउध इंडिया का वहां से लेकर फिर जो है उस आगे में जो त्री पक्षिय संगर्श हुआ उसके बाद में आप लोगों का दिल्ली सल्तनाथ दिली सल्तनाथ मुगल फिर उसके बाद में modern history सारी की सारी इस तरीके से हम लोग आगे बढ़कर 10 lecture 10 पार्ट जो होंगे हमारे history के उसके अंदर में पूरा history हम लोग cover करने वाले है तो पूरा अच्छे से देखना है आप लोगों को इसकी playlist भी मिल जाएंगी friend description के अंदर में playlist में आप लोग सारे के सारे जो पूराने वीडियो से उनको भी देख सकते हो ठीक है teaching परिक्षा app डाउनलोड कर लेना आप लोग ताकि आप लोग वहां से free of cost free में बिलकुल free में वह एक रुपे का price है वह भी पेनी करना है अपनी अंदर जाओंगे आपको सारा free में मिल ज इसको कीजिए यहां पर में BPSC में B8 appearing वालों को मौका मिलेंगा कि प्रियांशु कुमारी जी अगर आपका result तब तक आ चुका होगा exam तक तो मौका मिलेंगा लेकिन अगर exam तक result नहीं आया तो फिर नहीं मिलेगा exam तक जब जिस दिन BPSC की exam होनी है उस तारीक तक आपका B8 का paper हो जाना चाहिए बिसिकली result चाहे बात में आजए paper हो जाना चाहिए जो main चीज थी ठीक है तो paper हो जाना चाहिए आप लोगों का जस्प्रीत कौर जी एक बार जो है न वह आप कॉल कर ले न उसके अंदर में एक बार जस्प्रीत कौर जी आप जो है अभी एक बार कॉल कर लीजिए नंबर के ओपर में ठीक है आपका जो स्वेप वाली प्रोसेस है वह मैं करवा देता हूँ टीम से बोलके जो आपका वह प्रोसेस है बाकी जो आप लोगों के जो भी P.E.T. वाले बचों ने पैसे दिये थे उन लोगों का भी refund हो जाएगा ताकि वह फ्री में पढ़ सके अगर कि फ्री आफ कॉस्ट है तो उनका